32 गर जगदरपुर पुलिस अधीक शक शलब कुमार सिन्हा के नेतरित में बस्तर पुलिस लगातार आपराधिक तत्वों के खिलाफ कारवाई कर रही है टीम बनाकर लूट के दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया है वहीं शिकात करता अमित कुमार ने भानपुरी थाने में रिपोर्ट दर्श कराई कि वह अपने दोस्त के साथ मोटर साइकल से आमबाल के लिए गया था तीन लोगों ने मोटर साइकल से पीछा करते हुए उसकी मोटर साइकल मोबाईल और 10,000 रुपए लूट लिये बतादे की जानगारी मिलते ही पुलिस ने टीम गठित कर कारवाई के लिए रवाना हुई वही तीम द्वारा CCTV फुटिज के आधार पर आरोपियों को पकला ग 20 जुलाई के जर्मियानी रात के बड़े आमाबाल क्षेंतर में अमित पात्रे जो नरायन पुर्जिला की निवासे हैं वो अपने बाई से जा रहे थे वहाँ पर तीन अग्यात लोगों ने इनकी गाड़ी रोग करके इनके साथ हाथा पाई की और इनकी गाड़ी रूट करके चले है इन्होंने जानकारी जैसे ही भानपुरी पुलिस्ताने में दी पुलिस्ताने के द्वारा आसपास पतासाजी करना चालू किया गये इन्होंने बताये कि ढाबे में ठाना खाकर निकले थे तो ढाबे में जो CCTV वगरा फूटेज है वहाँ पे फूटेज निखाला गया तो जो तीन संदिक थे उनके पहचान प्राथे के द्वारा की गए कि यह लोग संभवता वही हैं जो जो ने रूट के उटना कारित की है सुचना मिलने पर अपने मुख्विरों को लगा करके हम लोगों ने जो CCTV से पहचान की थी उन लोगों को हिरासत में लिया जो एक का नाम दिनेश नायग और एक का नाम पुरन यादव है यह लोग आसपास कही रहने वाले थे इनसे जब पूस्टाच की गए तो उन्होंने कबूल कर लिया अपना अपराथ और इनके निशालदेय पे जो लूट का समान है वोटर साइकल, वोबाईर और नगत वो बरामत किया गया है और एक कीसरा रूपी भी इनका है जो कि अभी फरार है उसके बारे में भी जनकारी मिली है और उसको भी जल से जल दिरासत करें